नमस्कार, मैं दीप्ति, मेरी किचन में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस समय बहुत ज़्यादा गर्मियाँ पड़ रही हैं और सब्ज़ी रोटी बनाने में सभी को किचन में बहुत गर्मी लगती है। तो क्यों ना कुछ ऐसा बनाया जाए जो झटपट से बन जाए, टेस्टी भी हो और सभी को पसंद आए। तो आज इस नाश्ते को मैं दो तरह से बनाऊँगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने क्या किया है, मैंने लिया है गेहूँ का आटा। आप इसको मैदे से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पर गेहूँ का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। एक कप में आधा कप हम मिला देंगे बेसन। उसके बाद हमें पानी डालते हुए यहाँ घोल बनाकर तैयार करना है। ये जो नाश्ते की रेसिपी है, ये सब्ज़ी रोटी वाली पूरी भरपाई कर देगा और खाने में भी टेस्टी लगेगा, साथ ही बनाने में बहुत ही ईजी है। अब इसको जब हम घोल को तैयार कर लेंगे तो उसमें हम मिलाएँगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स, यानी कि कुटी हुई लाल मिर्च। पाउडर भी मिला सकते हैं, लेकिन जब हम इसमें चिली फ्लेक्स और origano डालते हैं तो इस नाश्ते में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ी सी हल्दी कलर के लिए, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, थोड़ी सी कुटी हुई काली मिर्च डाल रही हूँ और आधा चम्मच डाल रही हूँ यहाँ पर मैं अजवाइन। अजवाइन इसलिए क्योंकि मैंने बेसन का यूज़ किया है। अब हम लेंगे एक उबला हुआ आलू। यहाँ पर आलू को भी मैंने ग्रेट कर लिया है। इस तरह से आलू डालने से जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ही सॉफ्ट और फ्लफी बनेगा, अलग तरह का टेस्ट भी लगेगा। अब जो भी आपको वेजिटेबल खानी हो सब ऐड कर लीजिए। शिमला मिर्च, टमाटर, प्याज, गाजर, हरा धनिया जैसी भी सब्जियाँ आपको पसंद हैं सबको इस तरह से महीन महीन कट करके डाल लीजिए। मैंने थोड़ी सी हरी मिर्ची भी यहाँ पर कट करके ली है। अब हम इन सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स करेंगे। बैटर थोड़ा सा अगर गाढ़ा लगे आपको तो आप इसको पतला कर सकते हैं। लास्ट में ये देखिए, इस तरह की थिकनेस का बैटर हमें चाहिए है। तो ये देखिए मतलब कितनी जल्दी बनकर तैयार हुआ है। यहाँ पर डालेंगे दो चुटकी खाने वाला सोडा और आधा नींबू का रस। इससे हमारा नाश्ता बहुत ही ज़्यादा फ्लफी बनेगा। वैसे तो ये एक पारंपरिक रेसिपी है, जैसे पहले चीला बनाया जाता था ना, लेकिन वो बेसन से बनता था प्योर। और इसको थोड़ा सा हम सब्जियों के साथ, आटे के साथ मिक्स करके बना रहे हैं और इसमें ना बच्चों को पिज़्ज़ा वाला भी टेस्ट आएगा। तो तवे पर हमें सिर्फ दो बूंद घी डालना है और तवा कोशिश कीजिए कि आप नॉन स्टिक लें, लेकिन अगर आपके पास लोहे का तवा है तो उसे भी आप इस तरह से घी लगाकर हल्का सा पोंछ दीजिए और कुछ पानी के छींटे लगा दीजिए, जिससे वो नॉन स्टिक हो जाएगा। अब हम इस बैटर को बीच में फैलाएंगे। तो मैं यहाँ पर दो चमचे बैटर लूँगी। आप इसको जितना पतला चाहें उतना बना सकते हैं, लेकिन मैं इस नाश्ते को हल्का सा मोटा बनाती हूँ। उससे क्या होता है, ये खाने में भी बहुत अच्छा लगता है और इसके ऊपर आप ना पनीर डालिए, चीज़ डालिए तो बच्चों को ना ये आ, ये समझ लीजिए जैसे कि पिज़्ज़ा वगैरह बच्चों को बहुत पसंद होता है, तो ये एक तरह का झटपट वाला इंस्टेंट पिज़्ज़ा हो जाता है बच्चों के लिए। तो यहाँ को इसको ढक देंगे और ज़रा देर के लिए, पूरा एक मिनट भी हमें इसे ढकना नहीं पड़ता है और ऊपर से ड्राई हो जाता है। नीचे का हिस्सा भी बहुत अच्छे से सिक जाता है। तो ऊपर भी एक दो बूंद तेल इस तरह से लगा दीजिए, घी लगा दीजिए। मैं यहाँ पर घी से ही बना रही हूँ क्योंकि हम इसे डिनर में बना रहे हैं। मैंने थोड़ा सा घी ऊपर से लगाया और ये देखिए मैं कितनी आसानी से आपको दिखा रही हूँ। बैटर रेस्ट भी करवाना नहीं होता है कि आपको रेस्ट करवाना है बैटर को, और इतना जालीदार बनकर तैयार होता है कि पूछिए ही मत। अब इसको हमने पलट दिया तो आँच को कर देंगे धीमा और उसके बाद मैं यहाँ पर ले रही हूँ बच्चों की ऑल टाइम फेवरेट चीज़। आप यहाँ पर पनीर भी ग्रेट करके डाल सकते हैं अगर आपको पनीर पसंद है। मतलब मुझे बच्चों के लिए बनाना था तो मैंने बच्चों के लिए चीज़ डाल दिया है और नॉर्मली मैंने इसको सादा ही बनाया था। तो ये देखिए मैंने खूब यहाँ पर ढेर सारी चीज़ मेल्ट कर दी है और बच्चों को इस तरह से खाने में अच्छा लगता है। तो थोड़ा सा ऊपर से डाल देंगे chilly flecks और थोड़ी सी बिल्कुल चुटकी में डाल देंगे origano. ये गरम है, नीचे का हिस्सा सिक रहा है और जैसे ही ये गरम है ना तो ऊपर चीज़ आप डालोगे तुरंत मेल्ट हो जाती है। फिर भी हम इसको ढक देंगे थोड़ी सी। ये देखिए तो मैंने हल्का सा ढका है और चीज़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब आप इसको आराम से फोल्ड कर दीजिए। तो देखिए सब्जियाँ भी ढेर सारी हो गई, गेहूँ का आटा भी हो गया और रात का डिनर भी हेल्दी और टेस्टी हो गया। झटपट से बनकर तैयार भी हो गया है। कटिंग वगैरह आप सब्जियों की आराम से कमरे में बैठकर कर सकते हैं, घोल वगैरह भी आप तैयार कर सकते हैं। आपको बस मतलब जितने घर में कैंडिडेट हैं उस हिसाब से आपको 10 मिनट 12 मिनट लगेंगे, क्योंकि एक से डेढ़ मिनट में बनके ये एक पीस तैयार हो जाता है। और आप इसको जितनी मर्ज़ी उतना क्रंची सेंक लीजिए और अंदर ये उतना ही सॉफ्ट और जालीदार रहेगा। तो जैसे ही आप इसमें चीज़ डाल के फोल्ड करोगे, चीज़ मेल्ट हो जाती है और अंदर बहुत अच्छे से एकदम सैंडविच जैसा टेस्ट देती है बच्चों को। तो यहाँ पर फटाफट से हम ये सारे पीसेस तैयार कर लेंगे। देखिए, देखने में भी बहुत सुंदर लग रहा है और खाने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है, एक बार बनाकर इसको गर्मियों में ट्राई ज़रूर कीजिएगा। एक बार अगर आपने इसको बना लिया ना, फिर तो आपको लगेगा कि आप रोज़ ही शाम को खाने में इसे बना लो, क्योंकि सारे जो भी खाने वाली चीज़ें हैं कि आटा है गेहूँ का और सब्जियाँ हैं वो सब पहुँच जाएँगी और हमारा ये टेस्टी फ्लफी जालीदार नाश्ता भी हमको मिल जाएगा। तो ये देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया इसमें जाली आ रही है। और ये बस डालो आप, एक सेकंड भी नहीं लगता है, एकदम से ड्राई हो जाता है ऊपर का हिस्सा। बढ़िया सा इसको इस तरह से उलट पलट के सेकिए, चीज़ डालिए, पनीर डालिए और एंजॉय कीजिए। आपको इसके साथ चटनी वगैरह भी कोई ज़रूरत नहीं होती है, ये ऐसे ही खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आ रही हो, वीडियो अच्छा लग रहा हो तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। साथ ही अगर रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। और मैंने अपने चैनल पर इस तरह के और भी नाश्ते और भी रेसिपीज़ डाल रखी हैं, अगर आप देखना चाहते हैं तो आप वहां पर जाकर विज़िट कर सकते हैं। मैं रोज़ शाम को छः बजे एक वीडियो इसी तरह से कुकिंग का डालती हूँ। तो फटाफट से बनाइए, एंजॉय कीजिए और रेसिपी को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। ये नाश्ता बस आप डालते जाओ, बनाते जाओ और किसी को भी आप जैसे सर्व कर रहे हैं तो गर्मा-गर्म उन्हें सर्व भी करते जाएंगे। ये देखिए, ज़रा देर में बनकर तैयार हो गया है हमारा ये टेस्टी और यम्मी सा नाश्ता।